डॉक्टर साब साब को अपने चानल पर स्वागत है नीट यूजी दो अज़र चौबिस का एक्जाम को लेकर बहुत बड़ी अपडेट आ चुका है जी आँ आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने वाला है आज है 18 जुलाई आज फाइनल डिसीजन आने वाला है सीबियाई भी अपना पच रख चुक्या है और मैं यह बताना चाहूंगे इस वीडियो में कौन दो राज है जहां परिच्छा रद होने की संभावना बेहत ज़ादा है पूरी तरह से परिच्छा बाधित नहीं होगा यह मैं आपको बता रहा हूँ कुछ मीडिया में डाला है उस अधार पर के रिपोर्ट का नुसार से जो बात उन्होंने कही है उस अधार पर जो रिपोर्ट है गौर्मेंट का भी एफिडिफिट डाला गया है इन सब टॉपिक को अगर गोर क्या जायते एक अनुमान है कि बस दो ही राज में एक्जाम आपका रद होग बाकी राज्यों में रद नहीं होगा अब किस राज्यों में रद होगा वह पूरा डीडेल मैं इस वीडियो में बता रहा हूं सबसे पहली बात में बता दो कि नीट यूजी को लेकर अठाना जुलाई को या सुनवाई होने वाला है सुप्रीम कोट में आकि दो ऐसे राज कुल भूज है जहां पर यह कांसलेशन होने की संभामना ज़ादा है खास करके वह राज है वो बिहार और जारंखन प्रहां रहें कि प्रूरी कि सब्सक्वार कर दिया जा सकता है प्र से अग्जाम लिया जा सकता है अब बचे आप सवाल कर रहे हैं कि आज 18 जुलाइवा आज सुनवाई क्या आएगा तो जहां तक यह सवाल सी बी आई के अजाज रिपोर्ट में काफी बाड़ा खुलासा होने के बाद सिर्फ दो राज में परिछा रद हो सकते पूरी जनकारी अपडेट आई है दूसरी बात अगर यह आप कॉंसलिंग को लेकर भी बहुत से बच्चे पर मिलता रहेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोडिशन ओन कर लिजिए यहां तक बहुत बड़ी बात रिपोर्ट में का गया है सुप्रीम कोट ने पिछले सुनवाई में यह कहा था कि अगर पेपर लि सब्सक्राइब कि सारा एक्जामनेशन रद नहीं होगा सब्सक्राइब कर लाइक अंसे कीजिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैहिन जैवाइब